नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि मार्केट एक रेजिस्टेंस लेवल के करीब आने के बाद दोजी कैंडल बना चुका है क्या, इसके बाद हम लोगों को एक डाउन साइड का मार्केट कल के दिन देखने को मिल सकता है क्या, और अगर देखने को मिल सकता है तो उसके पीछे का लॉजिक क्या रहेगा, ये इस वीडियो में सीखने की समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप आज के दिन के मोमेंटम को देखोगे तो कम्प्लीटली एक इनडिसिसिव मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल चुका था। आज के दिन एक्सपायरी था, एक्सपायरी के दिन जनरली एक्सपेक्टेड ये रहता है अगर बड़ा मोमेंटम होता है तो जैकपॉट का ट्रेड हम लोगों को मिल जाता है। लेकिन आज के दिन क्या हो गया, मार्केट ने दोनों साइड का मोमेंटम यहाँ पर दिखाते हुए एक दोजी कैंडल बनाया हुआ है। मार्केट एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के करीब आ चुका है। इस रेजिस्टेंस लेवल के करीब जो पोजिशनल बेसिस पर ट्रेड करते हैं उनके कुछ सेल के पोजीशन ऑलरेडी होल्ड बने रहेंगे, तो वो लोग क्या करेंगे, इस लेवल को डिफेंड करने की कोशिश करेंगे। जैसे ही मार्केट इस लेवल के करीब आ जाएगा वो और क्वांटिटी यहाँ पर ऐड करने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से मार्केट आइदर यहाँ पर पॉज ले सकता है या फिर एक हल्का सा डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को दिखा सकता है। लेकिन जब भी मार्केट डाउन साइड मोमेंटम में आएगा तो जिन्होंने भी यहाँ पर बाय किया रहेगा वो फिर मार्केट को एक रेंज बाउंड जोन में लेके जाने की कोशिश करेंगे। जब भी मार्केट एक रेंज बाउंड जोन में चला जाता है तो जो ऑप्शन राइटर है वो ऑप्शन राइटर को ऑटोमेटिक बेनिफिट होना चालू हो जाता है प्रीमियम डीके का। आज के दिन का अगर आप मोमेंटम देखोगे तो आपको क्लियर कट समझ में आ जाएगा। आज पूरा दिन मार्केट उसी जोन में बना रहा। इनिशियली ओपनिंग के बाद क्या हो गया, हम लोगों को हल्का सा एक डाउनफॉल देखने को मिला, लेकिन उसके बाद मतलब 10 बजे से लेके ऑलमोस्ट 2 बजे तक मार्केट जो था वो एक कम्प्लीटली रेंज बाउंड फेज में चला गया था। ये जो ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल चुका था, इस ब्रेकआउट के दौरान एक हल्का सा मोमेंटम ट्रिगर हो गया और फिर मार्केट रेंज बाउंड जोन में चला गया है। तो कल के दिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रहेंगे ये समझने के लिए पहले हमें जाना पड़ेगा डेली चार्ट के ऊपर। अभी आपके सामने मैंने डेली चार्ट जो लगाया हुआ है, जैसा मैंने आपको कल के वीडियो में बताया हुआ था कि मार्केट में जो इंपॉर्टेंट सेलिंग वाला जोन हम लोगों को दिखाई दे रहा है वो 22,000 से लेके 22,050 के बीच का दिखाई दे रहा है। ये बहुत ही क्रूशियल जोन है यहाँ पर बना हुआ है। जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर नहीं निकलेगा मार्केट में शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर होकर अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। मार्केट जब भी इस लेवल के करीब आ जाएगा हम लोगों को ओपन इंटरेस्ट के डेटा को कॉशियसली वेट के और वॉच करना पड़ेगा और यहाँ से मार्केट में एक रिवर्सल देने की भी आशंका पैदा हो चुकी है। तो ये दोनों साइड के मोमेंटम इस वाले इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल पर मार्केट में पॉसिबल है, तो इसके लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। मार्केट में अगर आप इंट्राडे का चार्ट देखते हो तो इंट्राडे के चार्ट में ज़्यादा कुछ अभी हम लोगों को हलचल दिखाई नहीं दे रही है। तो इंट्राडे चार्ट में एक ही पॉसिबिलिटी हम लोगों को बनते हुए दिखाई दे रही है कि जिस पॉइंट से बाइंग स्टार्ट हुई थी दोबारा मार्केट अगर उस पॉइंट के करीब आ जाता है तो मार्केट एक हल्का सा बाउंस बैक हम लोगों को दिखा सकता है। इस बाउंस बैक को कंसिडर करना है तो इक्कीस के लेवल को मॉनिटर आप लोगों को करना पड़ेगा। फिलहाल के लिए मार्केट में ऐसा कुछ डाउन साइड का इमीडिएट पैनिक सेलिंग हम लोगों को माहौल दिखाई नहीं दे रहा है। डाउन साइड का सिनेरियो मार्केट में कब पॉसिबल हो सकता है, तो यहाँ पर मार्केट ने ये जो अपसाइड का ट्रेंड लाइन बनाया हुआ है, जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर रहेगा अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा और जैसे ही मार्केट इस लेवल के नीचे आ जाएगा तो डाउन साइड का मोमेंटम मार्केट में ट्रिगर हो सकता है। कल के दिन यूएस मार्केट में जो है वो यूएस मार्केट में फरवरी का कंज्यूमर एक्सपेक्टेशन का डेटा आने वाला है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट ट्रिगर रहेगा। सोमवार के दिन अपना करेंसी मार्केट बंद है छत्रपति शिवाजी महाराज जयंती की वजह से, और मेरे ख्याल से यूएस मार्केट में भी हॉलीडे आने वाला है। और सोमवार हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों रहेगा, क्योंकि चाइना का जो मार्केट है वो छः दिन के बड़े छुट्टी के बाद खुलने जा रहा है, तो वहाँ पर हम लोगों को गैप ओपनिंग देखने को मिल सकता है और गैप ओपनिंग के बाद उसका इफेक्ट एशियन मार्केट पर होगा और एशियन मार्केट में जब अपना इंडियन मार्केट स्टार्ट हो जाएगा तो हम लोगों को भी एक बड़ा गैप ओपनिंग देखने को मिल सकता है, लेकिन ये सोमवार के दिन होने की प्रोबेबिलिटी है। कल के दिन का हम ट्रिगर हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ price action point of view से ही कंसिडर करना पड़ेगा। अभी देख लेते हैं कि bank nifty में किस तरीके का सिनेरियो यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कल के वीडियो के एनालिसिस में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था कि ये छियालीस हज़ार पचास का जो लेवल है ये हमारे लिए क्रूशियल लेवल है। मार्केट ने इस लेवल को मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है। आज के दिन भी यहाँ पर हम लोगों को घमासान देखने को मिला है और कल के दिन वीडियो में मैंने आपको बताया था वो इस लेवल के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। आज के दिन का अगर आप क्लोज देखते हो तो उसी लेवल के ऊपर मिल चुका है, मतलब मार्केट में एक positive sentiment particularly bank Nifty में क्रिएट हो चुका है। मार्केट को अभी जो इंपॉर्टेंट हर्डल मिलने वाला है वो इस लेवल का है जहां से मार्केट में सेलिंग स्टार्ट हुआ था। तो मार्केट अगर इस लेवल को निकलता है <clears throat> ऊपर की साइड में, वो लेवल निकल करके आ रहा है छियालीस हज़ार तीन सौ सात का। मार्केट इस लेवल के ऊपर कल के दिन निकलता है तो इसी अपसाइड मोमेंटम को कंटिन्यू रख सकता है। मार्केट में फिलहाल के लिए इमीडिएट डाउन साइड का कोई भी सिनेरियो नहीं है। अगर कोई सिनेरियो यहाँ पर डेवलप हो जाता है तो अपने फ्री वाले Telegram Channel में मैं आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.